नमस्कार, ये पुदीना है और ये सभी जगह पे आसानी से मिल जाता है। ज़्यादातर लोग पुदीने की चटनी बना के खाना पसंद करते हैं, मगर पुदीने के अंदर बहुत से ऐसे औषधीय गुण पाए जाते हैं जो हमारी बहुत सी बीमारियों को दूर करने में हमारी बहुत ज़्यादा मदद करते हैं। इसीलिए आयुर्वेदिक बहुत सी औषधियों में पुदीने की पत्ती व पुदीने के पंचांग का इस्तेमाल किया जाता है। इसी पुदीने से सतव तैयार किया जाता है, जिस सतव को बहुत से ऐसे कफ सिरप में डाला जाता है, तेल में डाला जाता है, हमारे जो पेस्ट होता है ना, टूथपेस्ट, उसमें डाला जाता है, च्युइंगम में डाला जाता है, टॉफ़ी में डाला जाता है, साबुन में इस्तेमाल किया जाता है और टेलकम पाउडर में इस्तेमाल किया जाता है। बहुत सी ऐसी इचिंग वाली जो क्रीम होती है उन क्रीमों में भी उसका इस्तेमाल किया जाता है। जो हम लगाते हैं ना, खारिश खुजली हो जाती है तो लगाते हैं, उसमें भी इसका बहुत सी, यहाँ तक कि माउथ फ्रेशनर में, बहुत सी ऐसी औषधियों में, बहुत सी ऐसी बाह्य प्रयोग वाली चीज़ों में इसको डालकर सुगंधित बनाया जाता है, क्योंकि इसके अंदर एंटीबैक्टीरियल गुण पाए जाते हैं जिससे बहुत सी बीमारियों को दूर किया जाता है। इसके अंदर मेंथोल पाया जाता है, विटामिन सी पाया जाता है, इसके अंदर बैक्टीरिया को ख़त्म करने के लिए एंटीबैक्टीरियल गुण पाए जाते हैं, वायरस को ख़त्म करने के लिए एंटीवायरल गुण पाए जाते हैं। और तो और इसको चटनी के रूप में खाते हैं, इसकी पत्ती को तोड़ के पीस के पानी में घोल के और भुना हुआ जीरा उसमें डाल के स्वाद अनुसार उसमें नमक या मीठा कुछ भी मिला के इस्तेमाल किया जाता है, जिसे जल जीरे के नाम से जाना जाता है। इसकी पत्तियों को तोड़ के सुखा के रख लिया जाता है और जब भी कभी पेट से संबंधित बीमारियां तंग करती है उसमें इसका इस्तेमाल किया जाता है। कौन सी बीमारी में कैसे इस्तेमाल करना है, कब इस्तेमाल करना है, खाना खाने से पहले या खाना खाने के बाद, मैं इस वीडियो में आपको अच्छे से बताऊंगा। अब मैं आपको इसकी तासीर बताया तो इसकी तासीर गर्म होती है। ये हमारे वात विकारों में, वात से होने वाले बीमारियों में बहुत इस्तेमाल किया जाता है। कफ से होने वाली बीमारियों में बहुत इसका इस्तेमाल किया जाता है और बहुत अच्छा लाभ भी मिलता है। अब मैं आपको इसकी मात्रा बताता हूँ। इसकी पत्तियों की जो हम चटनी बना के खाते हैं ना, वो पाँच से दस ग्राम, मतलब एक चम्मच से दो चम्मच तक हम इसका इस्तेमाल चटनी के रूप में कर सकते हैं। अगर इसकी पत्तियों को हम सुखा के उसका पाउडर बना के इस्तेमाल करते हैं तो तीन से छः ग्राम तक इसकी मात्रा बताई गई है। लगभग आधा चम्मच से लेके एक चम्मच तक हम सुबह, आधा चम्मच से एक चम्मच तक हम शाम को इस्तेमाल कर सकते हैं। मतलब दिन में दो बार इसका इस्तेमाल करके लाभ उठा सकते हैं। कई बीमारियों में तीन बार भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। कौन सी बीमारियों में किया जाता है मैं आपको इस वीडियो में अच्छे से बताऊंगा, ताकि आप उसी ढंग से इसका इस्तेमाल करके लाभ उठा सकें।
कई बार ऐसा होता है कि हमें गलत खान पान के कारण क्या होता है कि हमारे आमाशय में, आंतड़ियों में संक्रमण हो जाता है, जिसकी वजह से हमें दस्त व पेचिश लग जाते हैं और शरीर में तेज़ी से पानी की कमी होने लग जाती है और कमज़ोरी आने लग जाती है। उस स्थिति में आप इसका इस्तेमाल चटनी के रूप में भी कर सकते हैं और इसकी पत्तियों को पीस के एक कप पानी में एक चम्मच इसकी चटनी डाल के उसे अच्छे से पकावे। जब पानी उबल उबल के आधा कप रह जाए, उसे नीचे उतार के छान के उसमें स्वाद अनुसार देसी खांड या थोड़ा सेंधा नमक, दोनों में से कोई एक चीज़ मिला के इसको दिन में दो से तीन बार इस्तेमाल करने से दस्त व पेचिश बिल्कुल ठीक हो जाते हैं और आमाशय, आंतड़ियों में जो हमारे सूजन और इन्फेक्शन होता है वो दूर हो जाता है। कई बार क्या होता है, बहुत से लोगों को बार बार मूत्र संक्रमण की शिकायत हो जाती है, जिसे हम यूटीआई इन्फेक्शन बोलते हैं। तो उनको मूत्र जो है जलन के साथ आता है या मूत्र बार बार आता है तो बहुत परेशान होते हैं। तो ऐसे लोगों को कहना चाहूँगा, पुदीने की पत्ती को अच्छी तरह पीस के चटनी बना लें और एक गिलास पानी में वो एक चम्मच चटनी डाल के आधा नींबू का रस डालें और स्वाद अनुसार उसमें सेंधा नमक इस्तेमाल करके घोल के उसे जलजीरे के रूप में इस्तेमाल करने से मूत्राशय की थैली में या मूत्र पथ में कहीं भी संक्रमण होता है, जिसे यूटीआई बोला जाता है, यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन, बिल्कुल ख़त्म हो जाता है और पेशाब की जलन वगैरह, पेशाब बिल्कुल खुल के आता है, पेशाब में कभी भी जलन वगैरह नहीं होती और यूटीआई इन्फेक्शन होना भी बंद हो जाता है। कई बार आपने देखा होगा बहुत से लोग आसपास में बैठ जाते हैं तो वो बोलते हैं ना, उनके मुंह से बदबू आती है, तो बड़ी परेशानी होती है और मजबूरी भी होती है सामने वाले को कैसे कहें अरे आपके मुंह से बदबू आ रही है। तो ऐसे लोग अगर पुदीने की पाँच से छः पत्ती मुंह में डाल के चबाएं तो उनके मुंह से बदबू आनी बंद हो जाती है, क्योंकि ज़्यादातर लोगों को पेट की खराबी के कारण या पायरिया की शिकायत के कारण मुंह से बदबू आती है। ये पायरिया को भी ख़त्म करता है और पेट की खराबी को भी दूर करने में हमारी मदद करता है। अगर पत्ती चबाने में कोई आपत्ति हो तो कोई दिक्कत नहीं, उसका भी हल बता देता हूँ। एक गिलास पानी में इसकी, एक गिलास पानी तो बहुत ज़्यादा हो जाएगा, थोड़ा बता देता हूँ। एक कप पानी में इसकी दस एक पत्तियां डाल के अच्छे से पका ले और आधा कप रह जाने पर नीचे उतार के ठंडा होने पे अच्छे से कुल्ला करें और उसे फेंक दें। या कई जने इसको पी भी जाते हैं तो फेंक भी सकते हैं, पी भी सकते हैं, जैसे आपको अच्छा लगे वैसे करके इसका लाभ उठा सकते हैं। तो उसको करने से भी क्या होता है कि हमें मुंह से बदबू हमारे नहीं आती। अब तीसरा इसका उपचार और भी है, इसकी पत्तियों को छाया में सुखा ले और उसका पाउडर बना ले। उसका पाउडर जब बन जाए तो उंगली की सहायता से उसमें हल्का सा सेंधा नमक मिला के उंगली की सहायता से सुबह शाम दांतों पे मालिश करें, मसूड़ों पे मालिश करने से क्या होता है कि पायरिया की शिकायत बिल्कुल जड़ से खत्म हो जाती है, मुंह से बदबू आना दूर हो जाती है। जिन लोगों को चेहरे पे बार-बार पिंपल्स निकल जाते हैं, जगह-जगह काले दाग हो जाते हैं जिसे झाइयाँ बोला जाता है, या झुर्रियाँ पड़ जाती हैं, या जगह-जगह खारिश खुजली की शिकायत होती है, तो उन लोगों को कहना चाहूँगा पुदीने की पत्ती की चटनी बना के उसको कपड़े में डाल के उसका रस निकाल लें। और जितना रस है, मान के चलिए कि दो चम्मच पुदीने की पत्ती का पेस्ट का रस निकाल लिया आपने, दो चम्मच उस पेस्ट का रस है, दो चम्मच आपने एलोवेरा का रस मिला के दोनों को उसमें रुई डुबो के चेहरे पे या जिस जगह पे आपको खारिश वगैरह है वहां लगा के आधा घंटा छोड़ दे। आधे घंटे बाद हल्के गुनगुने पानी से उसे धो दे। तो खारिश खुजली में, पिंपल्स में, काले दाग जिसे हम झाइयाँ कहते हैं, झुर्रियों में बहुत अच्छा लाभ मिलता है। जिन लोगों का वात प्रकृति वाला शरीर है और गलत खान पान के कारण, गलत रहन सहन के कारण क्या है, उनका वात दोष बढ़ गया है, जिसकी वजह से वो परेशान रहते हैं, पेट में हमेशा भारीपन रहता है, शरीर में हमेशा थकावट, दर्दों की शिकायत रहती है, तो ऐसे लोगों को कहना चाहूँगा कि आप पुदीने की पत्ती का काढ़ा इस्तेमाल करने से बहुत अच्छा लाभ मिलेगा आपको। और सुबह शाम इसका इस्तेमाल खाना खाने के बाद इस्तेमाल करें। क्या करना है, आपने पुदीने की सूखी हुई पत्तियां लेनी है, एक चम्मच आपने एक पत्ती लेके एक कप पानी में डाल के उसे अच्छे से पकाना है। जब उबल उबल के पानी आधा कप रह जाए, उसे नीचे उतार के उसमें स्वाद अनुसार देसी खांड या धागे वाली मिश्री का पाउडर या आप स्वाद अनुसार उसमें सेंधा नमक, तीनों में से कोई एक चीज़ मिला के सुबह शाम खाना खाने के बाद इस्तेमाल करने से सभी तरह के वात विकारों में लाभ मिलता है। वात विकारों में शरीर में दर्द, अकड़ाहट और पेट में शरीर में भारीपन ज़्यादा तंग करता है, क्योंकि वात के गुण ही यही है। तो वो वात जो आपका बढ़ गया है, दोष बन गया है, वो धीरे धीरे अपनी संतुलित मात्रा में आके वात प्रकृति में बदल जाता है और आप बिल्कुल ठीक हो जाते हैं। जिन लोगों का कफ वाला शरीर है और कई खा बाहरी कारण से, अंदरूनी कारण से, गलत खान पान के कारण, गलत रहन सहन के कारण क्या होता है कि कफ बढ़ जाने से कफ दोष में बदल जाता है, जिससे गले में खराश, छाती में बलगम, शरीर के जोड़ों में ढीलापन, शरीर में कमजोरी बहुत ज़्यादा महसूस होती है। ऐसे लोगों को कहना चाहूँगा कि पुदीने की पत्ती को पीस के पेस्ट बना लें, उस पेस्ट को एक चम्मच पेस्ट को एक कप पानी में डाल के अच्छे से उबालें। उबल उबल के जब पानी आधा कप रह जाए, उसे नीचे उतार के ठंडा होने पे, जब बिल्कुल ठंडा सा हो जाए, उसमें आप देसी खांड या शहद दोनों में से कोई एक चीज़ स्वाद अनुसार मिला के सुबह शाम भोजन के आधे घंटे बाद इस्तेमाल करने से बढ़ा हुआ जो कफ दोष है वो कम हो जाता है, संतुलित मात्रा में आ जाता है और कफ प्रकृति में बदल जाता है, जिससे कफ प्रकृति वाला अपने आप को निरोग महसूस करता है।
जिन लोगों के शरीर में हमेशा भड़क निकलती है, मुंह बार बार सूखता है, बार बार पानी की प्यास लगती है, हाथों से पैरों से ऐसे लगता है जैसे आग की लपटें से निकलती है, मन करता है ठंडी ठंडी चीज़ पे हाथ रखूं, ऐसे लोगों को कहना चाहूँगा एक गिलास पानी में पुदीने की पत्ती की जो पेस्ट आप बना के एक चम्मच पेस्ट उस पानी में घोल के स्वाद अनुसार सेंधा नमक या देसी खांड दोनों में से कोई एक चीज़ मिला के सुबह खाली पेट और शाम को खाना खाने से आधा घंटा इस पहले इस्तेमाल करने से सभी तरह के दाह विकार में बहुत अच्छा लाभ मिलता है। हाथ पैर से भड़क निकलना, प्यास लगना, ज़्यादा पसीना आने में बहुत अच्छा लाभ मिलता है और ये सभी तकलीफ धीरे धीरे दूर होती चली जाती है। जिन लोगों के बाल झड़ रहे हैं, बालों की जड़ों में रूसी बहुत ज़्यादा तंग करती है जिसे हम डैंड्रफ के नाम से जानते हैं, और तरह तरह के इस्तेमाल, केमिकल का इस्तेमाल करते हैं, ऑयल का इस्तेमाल करते हैं, पेस्ट का इस्तेमाल करते हैं, मगर वो डैंड्रफ ख़त्म नहीं होते, जिसकी वजह से धीरे धीरे बालों की जड़ें कमज़ोर होकर झड़ रही हैं। ऐसे लोगों को कहना चाहूँगा पुदीने की पत्ती का पेस्ट बना के बालों की जड़ों में लगाएं, आधा घंटा छोड़ के उसके बाद धो दें। ऐसा करने से बालों की जड़ों में जमा जो आपके डैंड्रफ है वो ख़त्म हो जाएगा और बालों की जड़ों को ताकत मिलेगी और बालों की ग्रोथ भी अच्छी होने लग जाएगी। इसका इस्तेमाल एक हफ्ते में सिर्फ तीन बार इसका इस्तेमाल करने से बहुत अच्छा लाभ मिलता है। जिन लोगों के बार बार क्या होता है कि सिर में दर्द रहता है या माइग्रेन के दर्द से परेशान है, ऐसे लोगों को कहना चाहूँगा कि पुदीने की पत्ती चाहे गीली है चाहे सूखी है, 100 ग्राम पुदीने की पत्ती में 400 एम एल नारियल का तेल मिला के किसी भी बर्तन में डाल के ढक्कन, उसका बर्तन का ढक्कन होना चाहिए, और उसे धूप में छोड़ दे। सात दिन तक ऐसा पड़ा रहने दे धूप में। उसके बाद आठवें दिन उसे ला के किसी कपड़े में छान के उस तेल को सुरक्षित रख लें। अब जैसे ही सिर में दर्द हो तो माथे में, सिर में तेल लगा सकते हैं। बालों का बाल नहीं झड़ेंगे आपके, चिंता बिल्कुल भी ना करें, बाल बिल्कुल भी नहीं झड़ेंगे और सिर के दर्द में भी बहुत अच्छा लाभ मिलेगा। ये तो हो गया मालिश का तरीका। इसी तेल को रुई की सहायता से, ड्रॉपर की सहायता से इसको नाक में डाल के तीन बूंद खींचे, तीन बूंद इस नाक में डाल के खींचे। ऐसा करने से क्या होता है, सिर की नसों में जो अगर आपके कमजोरी है या सूजन है जिसकी वजह से बार बार सिर में दर्द होता है, बार बार आप माइग्रेन से परेशान रहते हैं, तो बिल्कुल दूर होता चला जाएगा और आप बिल्कुल स्वस्थ होते चले जाएंगे। जिन लोगों के बार बार मुंह में छाले हो जाते हैं, मैं उनको बता दूं कि पेट की गर्मी के कारण छाले होते हैं और शरीर में विटामिन की कमी के कारण छाले होते हैं। और सबसे बड़ी बात मैंने आपको बताया था, पुदीने के अंदर विटामिन सी पाया जाता है, तो इसको पीस के पेस्ट बना के एक, एक चम्मच इसका पेस्ट एक गिलास पानी में घोल के मुंह में कुल्ला करके उसे फेंक देने से मुंह के छालों में लाभ मिलता है। और दूसरे तौर पे इसका जो जलजीरा मैंने आपको बताया तरीका, तो इसको जलजीरे के रूप में ना इस्तेमाल करें, सिर्फ इसकी पत्ती का पेस्ट बनाएं और एक गिलास पानी में वो पेस्ट एक चम्मच मिलाएं और उसमें देसी खांड एक चम्मच या धागे वाली जो मिश्री होती है ना उसका पाउडर, दोनों में से कोई एक चीज़ डाल के उसको पीने से बहुत अच्छा लाभ मिलता है और पेट की गर्मी भी शांत हो जाती है और बार-बार मुंह में जो छाले पड़ते हैं वो दूर हो जाते हैं। जिन लोगों को Asthma एलर्जी की शिकायत होती है, बार-बार इन्हेलर लेने की ज़रूरत पड़ती है, भाप लेने की ज़रूरत पड़ती है, तो मैं ऐसे लोगों को कहना चाहूँगा कि पुदीने की पत्ती को लेके छाया में सुखा के रख लें और जब वो सूख जाए उसको पाउडर बना के रख लें। और हल्दी की गांठ और सौंठ ये भी बराबर मात्रा में लेके 50 ग्राम हल्दी की गांठ, 50 ग्राम आपने सौंठ लेनी है, इसको भी पीस के और पाउडर बना के किसी डिब्बे में डाल के रख लें। अब करना क्या है, अपने एक कप पानी में चौथाई चम्मच पुदीने का पाउडर और चौथाई चम्मच हल्दी और सौंठ का पाउडर उसमें डाल के अच्छे से पकावें। जब उबल उबल के पानी आधा कप रह जाए उसे नीचे उतार के छान के उसमें स्वाद अनुसार शहद मिला के चाय की तरह पीने से Asthma एलर्जी में बहुत अच्छा लाभ मिलता है। दूसरा इसका तरीका ये है कि अमृत धारा बनती है, इसका जो मैंने आपको बोला ना पेपरमिंट बनता है इससे, जिसे सत पुदीना भी कहा जाता है, वो आपने क्या करना है कि 10 ग्राम सत पुदीना लेना है, 10 ग्राम सत अजवाइन लेना है, 10 ग्राम सत कपूर जिसे भीमसैनी कपूर बोलते हैं, ये तीनों चीज़ें लेके एक कंच की बोतल में डाल के रख लें और एक ही दिन में देखेंगे कि ये बिल्कुल लिक्विड फॉर्म में आ जाएगा। उसकी आपने क्या करना है, 3 से 6 बूंद आपने एक कप पानी में डाल के उसे उबालना है। जब उबलेगा तो उसमें से जो भाप उठेगी ना, उस कप को यहाँ रख के ऐसे आगे तौलिया अड़ा के मुंह से भाप लेने से बहुत अच्छा लाभ मिलता है। इसी तरह अमृत धारा को रू-, रुमाल में 2 से 3 बूंद छिड़क के नाक से या मुंह से सांस लेने से भी बहुत अच्छा आराम मिलता है। जुकाम में, सर्दी में और निमोनिया में बहुत अच्छा अमृत धारा से लाभ उठाया जाता है। निमोनिया में या Asthma एलर्जी में, जुकाम में अमृत धारा की 6 बूंद 1 चम्मच गर्म देसी घी में मिला के माथा, नाक, गला, छाती, पसली, पीठ पे अच्छे से मालिश करने से भी Asthma एलर्जी में, जुकाम में, निमोनिया में, साइनस एलर्जी में, सब तरह के कफ विकारों में बहुत अच्छा लाभ मिलता है। और वायरल इन्फेक्शन, वायरस इन्फेक्शन से भी होने वाले जुकाम में, सभी तरह के जैसे साइनस में, निमोनिया, छाती जाम हो जाने में भी अमृत धारा की मालिश करने से बहुत अच्छा लाभ मिलता है। जिन महिलाओं को मासिक धर्म के समय पेड़ू में दर्द होता है, बहुत परेशान होती हैं, तो ऐसी महिलाओं को कहना चाहूँगा कि पुदीने की सूखी हुई पत्तियां 1 चम्मच लेना है और अजवाइन आपने एक चम्मच लेना है और एक कप पानी में डाल के अच्छे से उबालना है। जब पानी उबल उबल के आधा कप रह जाए उसे नीचे उतार के उसमें छान के उसमें स्वाद अनुसार नमक, जो सेंधा नमक डाल सकते हैं या उसमें शहद, दोनों में से कोई एक चीज़ डाल के सुबह शाम खाना खाने के एक घंटे बाद इस्तेमाल करने से बहुत अच्छा लाभ मिलता है। उस समय सिंपल गर्म पानी से भी इसकी सिकाई करें और ये जो मैंने आपको काढ़ा बनाया बताया है वो बनाकर सुबह शाम इस्तेमाल करने से बहुत अच्छा लाभ मिलता है और आपको पेन किलर की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी। जिन लोगों को IBS की शिकायत है, जिसे हम संग्रहणी कहते हैं या इरिटेबल बाउल सिंड्रोम के नाम से जाना जाता है, उनकी आंतड़ियाँ ठीक ढंग से काम नहीं करती, पाचन नहीं करती, ठीक ढंग से सिकुड़ती या फैलती नहीं है, जिसकी वजह से उनका जो पूरी तरह से है पेट ठीक रहता नहीं है और दिन प्रतिदिन दिन प्रतिदिन हड्डियों में शरीर में कमजोरी आती चली जाती है और मल त्याग करने के लिए उनको कई बार जाना पड़ता है। ऐसे लोगों को कहना चाहूँगा दिन में दो से तीन बार इसकी चटनी भोजन के साथ एक चम्मच, ज़्यादा नहीं, एक चम्मच ज़रूर इस्तेमाल करें और आपको बहुत अच्छा लाभ मिलेगा और आपकी आंतड़ियाँ भी ताकतवर होती चली जाएंगी, पाचन शक्ति भी बढ़ती चली जाएगी और IBS की शिकायत भी दूर होती चली जाएगी। जिन लोगों को बार बार जोड़ों में दर्द व सूजन तंग करती है, चाहे वो रूमेटॉइड अर्थराइटिस के कारण है, चाहे वो ओस्टियोआर्थराइटिस के कारण है या मांसपेशियों में ऐंठन आ रही है, सूजन आ रही है, दर्द से परेशान है, ऐसे लोगों को कहना चाहूँगा 100 एम एल आपने तिल का तेल लेना है, उस उसमें आपने 20 ग्राम पुदीना सतव लेना है और 20 ग्राम कपूर सतव लेना है और 20 ग्राम अजवैन सतव लेना है और उसमें मिला के किसी शीशी में डाल के रख लें और देखेंगे कि अगले दिन ही वो तेल आपका तैयार हो जाएगा। उस तेल से आपने क्या जोड़ों के दर्द में, कहीं भी मांसपेशियों का दर्द है, जोड़ों का दर्द है, आप उसमें मालिश करेंगे तो आपको 101% आपको पूरा लाभ मिलेगा और आपको किसी पेन किलर की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी, पेन किलर भी नहीं खानी पड़ेगी, स्टीरॉइड का इस्तेमाल भी नहीं करना पड़ेगा। मैंने पुदीने के आपको इतने सारे फ़ायदे बताए तो इसके कुछ नुकसान हैं वो भी बताए। तो सबसे पहले तो इसकी ज़रूरत से ज़्यादा मात्रा में इस्तेमाल मत करें, वो आपके लिए नुकसानदायक हो सकता है क्योंकि अति हर चीज़ की नुकसानदायक होती है। दूसरा, जिन लोगों के पित्त की थैली में सूजन है या पित्त की थैली में पथरी की शिकायत है, ऐसे लोगों को पुदीने का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। जिन लोगों को गुर्दे में किसी भी तरह का विकार है, गुर्दे में किसी तरह की खराबी है या किसी तरह का संक्रमण है, उन लोगों को भी पुदीने का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, उनके लिए नुकसानदायक हो सकता है। और आज के लिए इतना ही, अगली वीडियो में कुछ और लेके मिलता हूँ। धन्यवाद।